हेलो दोस्तों, आज हम radical के बारे में पढ़ने चल रहे हैं। radical को हिंदी में करणी कहते हैं। करणी के सवाल के जितने नियम हैं आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कि करणी के सवाल कैसे लगाए जाते हैं। अगर आपने घातांक पढ़ रखा है एक्सपोनेंशियल फॉर्म में जो भी संख्याएँ होती हैं उनके नियम अगर आप जानते हैं तो कुछ वैसा ही इसका भी है, बस थोड़ा सा उसका उल्टा पड़ता है। देखिए, आपने कभी पढ़ा होगा स्क्वायर, किसी संख्या का स्क्वायर करते हैं, जैसे स्क्वायर करने का मतलब मान लीजिए आप टू का स्क्वायर कर दिए, तो अब यहाँ पे एनथ root होता है भाई, जैसे यहाँ पे स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर root वही जान लीजिए ये इस फॉर्म में होता है। जैसे यहाँ पे एनथ root का मतलब मान लीजिए स्क्वायर है तो उसका उल्टा क्या होगा, यहाँ स्क्वायर root हो जाएगा। ऐसे ही अगर मान लीजिए क्यूब किया जाता है किसी संख्या का, मान लीजिए क्यूब किया आप, कोई नंबर है, तो यहाँ पे वही चीज़ अगर इसका उल्टा किया जाए तो ये radical फॉर्म ये होता है इसका क्यूब root. तो इसका क्या वास्तविक रूप है, क्या इसमें किया जाता है, ये चीज़ हम आपको बताने चल रहे हैं। और जो सबसे ज़रूरी सूत्र या फिर जो नियम लगते हैं उनको हम बताने चल रहे हैं। अभी तक ये हम लोगों ने जान लीजिए पहला नियम पढ़ा, इसको आप नोट कर लीजिएगा। इसमें क्या था, ये था कि अगर मान लीजिए किसी संख्या की घात मतलब जो उसके इसका root है वो एनथ root है, तो इसका मतलब ये हो जाता है ए की पावर वन बाई एन। अब इसके अलावा हम दूसरा नियम जो पढ़ने चल रहे हैं इनके प्रोडक्ट का पढ़ने चल रहे हैं, मतलब अगर दो radical का मल्टीप्लाई करना है तो उसका क्या नियम है वो समझा जाए। देखिए, हमने आपको एक्सपोनेंशियल फॉर्म वाले वीडियो में अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में हम उसकी लिंक दे देंगे। उसमें क्या है, उसमें आपको बताया गया था कि मान लीजिए कोई संख्या है उसकी डिग्री एन है, जैसे एक संख्या है उसकी डिग्री एन है और दूसरी संख्या है उसकी भी डिग्री एन है, मान लीजिए इसकी डिग्री एन है और दूसरी संख्या है उसकी भी डिग्री अगर मान लीजिए एन है, तो इसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। ये वही कुछ यहाँ भी है, जान लीजिए एनथ root है, यहाँ भी एनथ root है। अगर ये अलग अलग होता तो आप नहीं कर सकते हैं इस तरह से। अगर ये एन है यहाँ एम हो जाता तब ये पॉसिबल नहीं था, ये तभी पॉसिबल होगा, ये नियम तभी लगेगा जब दोनों का जो ये root है वो बराबर हो। एनथ root मतलब स्क्वायर root है तो स्क्वायर root हो, क्यूब root है तो क्यूब root हो, जो भी होगा, फोर्थ root होगा तो फोर्थ root दोनों में होना चाहिए। तो इसका मतलब ये कुछ इस तरह से तभी कर पाएंगे आप जब दोनों का जो ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म का एनथ root जो आपको दिख रहा है वो बराबर होना चाहिए। मतलब जैसे एक एग्जांपल चलिए हम बता ही देते हैं। जैसे मान लीजिए ये दिया गया हो cube root two into cube root three, तो हम इसको इस तरह से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे यहाँ आप इसको लिख लीजिए, उसके बाद थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा। तो ये तो मान लीजिए आप कर दिए। अगर मान लीजिए यहाँ पे थ्री के बजाय टू मतलब स्क्वायर root होता है, स्क्वायर root में कुछ लिखा नहीं होता है तो स्क्वायर root होगा, तब आप इस तरह से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसको कैसे मल्टीप्लाई किया जाएगा उसको हम आगे की वीडियो में देखेंगे, अभी इसके नियम सारे समझ लिए जाएं। अब इसके बाद देखिए, मान लीजिए आपको अब ये तो मल्टीप्लाई का हो गया, अब डिवाइड में भी बिल्कुल ऐसा ही है कि अगर डिवाइड आ जाता है, डिवाइड में अगर आपको इस तरह से दिया जाए तो उसमें भी अगर ये जो एनथ root आपको दिख रहा है वो इक्वल होना चाहिए। जो root में आपको संख्या मिल रही है, आपको ये चीज़ एक्सपोनेंशियल फॉर्म के जो भी क्वेश्चन मिलेंगे उसमें सब में ये लागू होगा। जैसे अगर मान लीजिए कहीं ये भाग की बात होती, ए की घात एन हो और उसको बी की घात एन से भाग करना होता है, तो इसको हम इस तरह से लिख लेते हैं, ए बाई बी की घात एन लिख सकते थे। तो वही चीज़ यहाँ भी लागू होगा कि अगर मान लीजिए कहीं इस तरह से आपको मिल जाता है, या फिर इसके अलावा कैसे लिखा मिले, या फिर ऐसे भी तो लिखा मिल सकता है कि ये एनथ root ए और एनथ root बी, तो ये हो जाएगा आपका एन आप लगा देंगे, एनथ root हो जाएगा ए बाई बी का। इसको आप चाहे यहाँ लिख लीजिए, ऐसे बिल्कुल सेम, दोनों सेम चीज़ है, चाहे इस फॉर्म में लिखा रहे चाहे इस फॉर्म में लिखा रहे, उसका मतलब ये होता है। तो आपको कभी भी ऐसा मिलेगा तो उसमें भी क्या होनी चाहिए, ये जो इसका एक्सपोनेंट है एक हिसाब से जो इसकी घात है, root वाली घात, ये बराबर होनी चाहिए। अगर ये अलग-अलग है तो उसके लिए दूसरा नियम लगाना होगा, उसके लिए पहले हम इसको बराबर करेंगे, तो वो नियम आगे बताया जाएगा। ऐसे एक और चीज़ जान लीजिए, ये चीज़ अगर आप समझ गए होंगे इसको नोट कर लीजिए, बहुत ज़रूरी है, आगे के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। अब देखिए एक और आता है, जैसे मान लीजिए आपको दिया गया हो एनथ root ए दिया गया हो, उसकी डिग्री जो है एम दे दी जाए, तो इसको कैसे करेंगे आप, इस तरह से अगर है तो इसको हम लिख सकते हैं, जैसे ब्रैकेट के अंदर का पहले थोड़ा सा ध्यान दीजिए, इसको वन बाई एन तो लिख ही सकते हैं, ए की पावर वन बाई एन, और ऊपर ये एम पहले से इसकी डिग्री है, तो क्या कर सकते हैं, ये इससे मल्टीप्लाई होगा। आपको हमने बता दिया था radical वाले, सॉरी उसमें एक्सपोनेंशियल फॉर्म के जो वीडियो में, देखिए क्या होगा, अगर इस तरह से कोई आपको घात मिलती है तो क्या करते थे, इसका इससे मल्टीप्लाई कर देते थे तो ये एम एन हो जाता था ये। वैसे ही यहाँ भी समझिए कि अगर इसका हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ए की घात एम बाई एन हो जाएगा, यही मतलब इसका इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा बस। तो ये सारे नियम हैं, इनको हम आगे लगाएंगे, ये थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए, इसको नोट कर लीजिए, इन सब की जहाँ ज़रूरत पड़ेगी तुरंत उपयोग किया जाएगा। इसके बाद मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।